Hello guys, hope you all are doing good तो आज मैं Etobico Drive Test Center में हूँ जो की Toronto में ही है और आज हम G Root करने वाले हैं तो G Root के दो रास्ते हैं एक में हम Renforth Avenue से Left Turn लेके Highway पे Merge करते हैं और दूसरे में हम Renforth Avenue से Right Turn लेके Highway पे Merge करते हैं So हम दोनों route करेंगे, one by one So I will create two videos for this तो जरूर second video भी जरूर देखेगा हमारी So the first thing जब भी examiner आता है तो वो पहले आपसे पूछेगा कि आपका नाम क्या है आपका आज ड्राइब टेस्ट है नहीं है जूसरी चीज आपको जो धियान रखनी है जब भी आप ड्राइब टेस्ट देने आएंगे तो यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं मेरे सामने slots number लिखे वे हैं तो हर एक board पे एक number लिखा है जैसे मेरे सामने 3, 4, 5, 6, 7 दिख रहा होगा आपको तो आप एक अपनी parking slot पे गाड़ी लगाईगे और अंदर जाके self-in kiosk पे entry करिए तो जहाँ पर आपको slot number mention करना होगा फिर जब आपका time होगा या उससे 10-15 मिनिट बाद examiner आपके पास आएगा और examiner आपका गाड़ी को inspect करेगा तो इसमें वो क्या check करता है सबसे पहले वो आपसे आपका नाम पूछेगा या आपका test है नहीं है फिर वो गाड़ी में आपकी indicators on करवाएगा तो आपसे पहले left signal देगा right signal देगा, पीछे के signals चेक करेगा वो honk चेक करेगा as well as वो brake lights चेक करेगा so make sure करिए कि ये सारी चीज़े आपकी गाड़ी पर चल रही हो और उसके बाद वो आपकी गाड़ी में आके बैठेगा and then वो आपका license चेक करेगा अपने tablet पे कुछ entries करेगा आपके license की, आपके drive test की और फिर वो आपका drive test स्टार्ट होगा so let's start the drive test now तो पहली चीज जो examiner हमें बोलेगा वो बोलेगा कि हमें right लेकर exit लेना है so हम right लेंगे और exit लेंगे जबी भी आप गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो एक चीज का हमेशा धिहान रखेगा कि आप चारों तरफ से scan करें गाड़ी को तीनों mirrors देखें प्लस आप अपना blind spots चेक करें before initiating और before moving forward ठीक है तो हम start करते हैं मैं 4 तरफ देख लिया है और अब मैं शुरू करता हूँ right लेता हूँ आज Saturday है तो थुरा rush कम है और उसके बाद वो हमें right लेकर left लेना है ताकि हम बाहर exit वाली road पर आ जाए यहाँ पर stop sign दिखेगा आपको तो वही normal stop लेना है आपको 3 second का so stop here for 3 seconds count 1001, 1002, 1003 and then start your car अब हम Eglinton Avenue West पर आ गए है तो Eglinton Avenue West पर हमें right लेना है यहाँ पर भी stop sign है तो वही आपको 3 second का stop लेना है यह याद रखे कि यह one-way stop है तो सिर्फ हमारा stop है 3 second रुकिए पीछे से गाड़ी आ रही है नहीं आ रही है उसको देखिए अगर आप नहीं देख पा रहे हैं तो in that case what you have to do is कि आप हलब कासा आगे बढ़के अभी ही आप देख सकते हैं now यहाँ पर जो speed limit है वो 60 km की है so you have to accelerate our car to 60 km पर आवर अभी क्या है कि red light पर थोड़ा traffic था और मेरे आगे इतना gap नहीं है तो मैं उसको 60 पर नहीं कर रहा हूँ so I am somewhere around 50 km at the time तो वो तो जैसी situation होगी जैसा traffic होगा उसके accordingly आपको drive करना है अगर आपके पास scope है तो आप जितना जल्दी हो सके उसको 60 पर accelerate करें जैसे अब मेरे आप यहां पर सब गाड़ियां जो है वो 60 पर चगड़ी है और एक और चीज धिहान रखेगा कि जब भी आप गाड़ी चलाते हैं तो आप थोड़ा gap maintain करें वो भी examiner check करता है so the minimum gap you should have is 2 seconds okay so we will discuss that 2 second gap later on अब हम जा रहे हैं Eglinton Avenue West पर और हम अपना G route कर रहे हैं so whenever you are stopping maintain a safe distance the definition of safe distance is that कि आपको आगे वाली गाड़ी का tyre और pavement दिखना चाहिए तो यह safe distance होता है जो examiner generally check करता है तो आप भी उसे इसाब से अपने गाड़ी बाग करिये so after crossing Orbiter street examiner will ask you to make a lane change so we will do a lane change now when it is safe to do so यह याद रखेगा अगर कोई गाड़ी आ रही है speed में है तो उसको जाने दे immediately lane change करना जरूरी नहीं है अराम से lane change कर सकते हैं and then we will move back तो वो आपको एक पर lane change करवा के वापस बोलेगा because we are not going to drive in the passing lane and we will only drive in the second lane such that कि अगर कोई speed में है किसको overtake लेना है तो वो आगे जा सकता है आज Saturday है थोड़ा rush कम है usually अगर आपका exam weekday पर है तो थोड़ा सा rush जादा मिलेगा आपको just maintain safe distance drive safely so यहां पर आप देखोगे तो दो lane बन रही है so make sure कि हम second from the right lane में हो क्योंकि right lane जो है वो turn होने के लिए lane है एक और चीज जो आप ध्यान रखेगा वो है observations you have to check all three mirrors कौन-कौन से three mirrors होते हैं आपके पास back mirror center back mirror and then left mirror and then right mirror every 15 seconds यह तीनो mirrors चेक करिए आप and you also have to anytime you are crossing a red light always look left right left anytime you are crossing an intersection always look left right left देखिए कि कोई traffic तो नहीं आ रहा है कोई pedestrian तो नहीं आ रहा है जो भी है सबको देखिए सबको चेक करिए अब Renforth Drive है यहां से हम right turn लेंगे so give signal check your mirror and blind spot and then turn right so अभी हमारी red light है so मैं इसको stop sign trade करूंगा I will stop for three seconds and then I will start looking for traffic so आपको दो लें में traffic देखना है कि कोई traffic तो नहीं आ रहा है reason being क्योंकि एक lane जो है वो turn होने वाली है इसके बाद एक और चीज है कि यहां पर cycle lane भी है तो आपको यह make sure करना है कि आप cycle lane पे ना drive करें और cycle lane को extra चोड़ें and then my speed was little over which you should not do so make sure कि आप 40 तक maximum touch करें 40 से उपर नहीं जाए and then the speed limit over here is around 40 तो 40 maintain करके चलिये then the examiner will ask us to change the lane so मैं lane change करके left lane में होंगा because यहां से हमें left turn होना है so यहां से हमें left turn लेना है तो अब जो हम left turn लेंगे वो हम so अब हमें erring gate drive से left turn लेना है so change the lane left lane में आ जाए और अपना distance maintain करते हुए रुख जाए so now we will wait for our turn and then turn okay I don't think so that I will be able to turn in this time because it is about to turn red and yes एक ही गाड़ी जा पाई है दो गाड़ी गहीं actually इस पर signal में there was lot of traffic in front of us so एक चीज जो मैं आपको important चीज है जो आपको बताना चाहता हूँ कि आपसे कुछ maneuvers कराय जाते हैं जैसे कि आपको lane change बोला जाता है तो आपको normal जो business areas है जो city drive है जो 50 पे या 60 पे हो सकती है उसमें भी आपको lane change बोला जाएगा और इसके अलावा जब आप highway पे drive कर रहे हैं तो उसमें भी आपको lane change बोला जाएगा बट जो instructor बोलता है वो बोलता है change lane when it is safe to do so इसका मतलब यह नहीं है कि immediately जैसे ही instructor ने बोला आप immediately lane change कर ले पहले आप सबसे पहली चीज आप करेंगी कि आप पहले अपने mirror पे देखने कितना traffic है अगर आपको लगता है कि थोड़ा moderate traffic है तो आप signal दे सकते हैं because whenever you give signal, you clear your intent कि कोई पीछे गाड़ी आ रही होगा उसको पता है कि आपको turn होना है तो अगर उसको आपको space देनी है तो वो दे सकता है कि आपको पता नहीं देंगे तो उसको पता नहीं चलेगा तो give the signal, clear your intent अब हमारा जाने का scope है और हम जा सकते है yes traffic is fast and I can also take a turn alright तो उसके बाद आपको यह करना है कि जब आपको अपने mirror पे देखा और यहां जो speed limit है वो 40 की speed limit है so maintain the speed limit और यहां पर हमारे पास पहला stop sign आया है which is your always stop sign so we will wait on this stop sign and wait for our turn so जो पहले आएगा वो पहले जाएगा so हम पहले आई इस गाड़ी से तो हम पहले जाएगे that's the rule otherwise अगर वो गाड़ी वाला पहले जाता है तो obviously ठीक है फिर आप रूख जाए अगर वो इनिशेट कर दिया उसने movement तो जरूरी नहीं है कि आप वो उसको वो कि आप भी अपनी गाड़ी तभी accelerate करें so wherever we were talking about कि आपको lane change कैसे करना है so when it is safe to do so आपने जब signal दिया और उसके बाद आप mirror दुबारे चेक करिए जब आपको gap लगता है blind spot चेक करिए अपना और फिल अप लेल मर्च करिए और कभी भी intersection के बीच में lane change नहीं करनी है अगर आप कोई traffic signal क्रॉस कर रहे हैं या कोई intersections है बड़ा intersection है तो कोशिश करिए कि lane change ना करें avoid करें हांसे time पर क्योंकि कोई traffic जो turn हो रहा होता है जो आपका right side पर left side पर खड़ा उसको भी problem होती हो understand नहीं कर पाता क्योंकि अगर आप first lane में या और आपको गाड़ी right मुरने वाली है उसको नहीं पता चलेगा क्या है तो इसलिए problem create हो सकती है now we are going to merge on highway तो यहां पर आपका सीधा आपको हमें right लेना होता है highway पर जाने के लिए so we will take a right turn towards highway so यहां पर कोई और road नहीं है तो इसलिए मैंने signal नहीं दिया क्योंकि यहां पर कोई option ही नहीं था जाने का and now I will start accelerating my car because highway speed is 100 km per hour तो मैंने full throttle के साथ मैं अपनी गाड़ी के अपना plane समझता हूं तो इसलिए मैं throttle बोलता हूं so then we have to change lane because यहां पर हमारी lane खतम हो रही थी और अभी भी 200 meters पर यह lane भी खतम हो रही है so मैंने signal दे दिया है and I am making a gap looking in the mirror continuously checking my blind spot and then I am merged one more lane now we will go straight in this lane and then we have to do one more lane change so now I am giving my signal and I am checking my blind spot and I am changing my lane okay so after that you have to change three lane and then we will come back by one more lane after some time let's get this traffic to merge okay and now I am going to I guess people are going so I have to go towards this Brentford Avenue so I will just take to the right lane so the instructor will tell you one time you will go to left lane then you will go to right lane now I am one time tour but I don't know how to speak it but we are going to exit so here our speed is 60 and we have to keep in second lane because just like we are taking left lane immediately we will have to take right lane on the highway so basically what we are going to do here we have to take U-turn so you will have to keep in second lane so you will keep in second lane and don't keep in first lane the instructor will advise you so let's wait for our turn and now when the signal will turn green we will turn in the second lane because we are in second lane then we will turn in second lane so that we will do if anyone can see pedestrian then you will try to maintain a gap because you will never know what movement will do stay in the second lane and immediately change back to the right lane because we have to turn right we have to go back towards the drive test center so now we are at 427 north sorry now we are at 427 south and now we are at 427 north so over here the speed limit is 40 so this is a curve speed so this is a curve speed when you are at the curve until you are at 40 and after that you cross the curve and after that you have to accelerate the speed limit is 100 so we will accelerate 100 so complete the curve and once my curve completes once you can see that there is a white line yellow line is finished and I will start accelerating it is a very small ramp it is only 100 meters so we have to accelerate as soon as possible and then we have to so I have merged on 95 and the more accelerate I can't touch 100 but that was maximum possible by my car it also depends on your car which car is so make sure that you you can accelerate so I will change one more lane because this turn will go east where we don't have to go and now we will maintain a speed limit so speed limit don't change speed limit don't change speed limit expressway we are looking at our three mirrors we are looking at our three mirrors and we know what's happening what's happening second speed limit we are driving speed limit and the third thing is that distance whether we are maintaining a safe distance of two to three seconds or not so how we calculate this two to three seconds is that let's say that on a side of road you can see a pillar you can see a pillar so when your car is crossing the pillar so when your car is crossing the pillar then how long after you start counting 1001 1002 then how long after you cross that pillar so this is the idea of how much gap is so the gap is 2 to 3 seconds so now we will go straight so in the middle lane because we have to take exit towards Eglinton avenue west and now the speed is 30 so I will drop down my speed from 100 to 30 so and then we have to go in 30 km per hour complete the curve and then we have to merge on Eglinton avenue west at 60 because the speed is 60 km so then the instructor will ask us again to change one more lane to the right because we have to take the right turn here alright ok so the car hasn't taken the stop ok now the light has turned green so I will quickly take a turn I just checked my blind spot mirror and then I have taken the car I have also quickly scanned the intersection that if any car is coming from speed then that can also be seen so this is what all you have to do and now here it is a little long drive back towards the drive test center so make sure you do all the observations and you drive at a safe distance again we are on Eglinton avenue west again we are on Eglinton avenue west the speed limit on Eglinton avenue west is 60 km per hour so as this is the modified route so we don't have to drive in residential area that means we are not going to do some maneuvers like roadside stop parallel parking 3 point turn and not we are back parking in g-test so for 2022 they have modified the route reason being because this is a large backlog due to Covid there was a drive test center there has been a lot of backlog so it has been a lot of backlog so for us to clear it so they have the backlog for us to clear the backlog they have all exhausted so that is new so you have already driven your residents in g-2 in residential area you have already driven you have all the maneuvers so you have the maneuvers in g-2 you have the maneuvers you will not check the maneuvers it becomes easier for few people who are giving directly g-2 so if you use the easy drive test center choose your test and you have directly give the maneuvers then you have theat पार्किंग, बैक पार्किंग कुछ नहीं करना है, which is very good. कभी भी आपको इंटरसेक्शन क्रॉस करते हैं, तो यह जो पेडिस्ट्रेन क्रॉसिंग के ओपर टाइम आ रहा होता है, उसको जरूर देखिये, because this give you an idea कि यह जो सिगनल है, ट्राफिक सिगनल है, यह कितनी देल में red होगा, तो अगर ताइम आपका around less than 4-5 seconds है, आप prepare हो जाएं कि हो सकता है, आपको रुखना पड़ जायागा, तब तक आपकी yellow turn हो जाएं, so you get mentally prepared कि आपको ट्राफिक सिगनल पे रुखना है, यह आपको ट्राफिक सिगनल पे नहीं रुखना है, नहीं रुखना है, so instructor will ask us to drive in the second lane only, मतलब वो आपसे कुछ नहीं काएगा, जब तक वो नहीं पूछेगा आपसे, क्योंकि हम passing lane में नहीं चलाते हैं, okay, so make sure you drive in the second lane or the rightmost lane over here, now if you see I have started watching the time so which is something मैं पहले दूर से देखना शुरू कर देता हूं कि क्या time चल रहा है, ताकि मुझे एक idea हो जाए कि whether I have to stop my car, कि मेरको अभी de-accelerate करोंगा, कि मेरको ब्रेक प्रेस करनी पड़ेगी, कितना तक्काम टाइम रह गया है, so if it is somewhere around 6 seconds or less than 6 seconds, 5 seconds, so I start de-accelerating my car, so after orbiter drive, examiner will ask us to change the lane, तो आपको याद रखने की जरुवत नहीं है, क्योंकि वह तो examiner आपको पता ही देगा कि कब आपको lane change करनी है, just make sure कि आप proper manuers कर रहे हैं, proper speed limit में गाड़ी चला रहे हैं, यह बहुत लंबा road है, और बहुत ज्यादा chances हैं, बहुत wide road है, और काफी लंबी बड़ी lanes भी है, so बहुत chances हैं कि आपका, speed limit से ज्यादा चले, speed limit 60 की है, हो सकते हैं कि आप आपको पता ना चले और आपकी गाड़ी 65-70 पर पहुंच जा है, so make sure करे, speed limit maintain करें यहां पर, और आप अपनी observation skills को maintain करके चले, immediately after satellite drive, now examiner will ask us to turn left, तो यहां पर हमारा जब यह yellow solid line complete होगी, उसके बाद जब यह dotted line, white dotted line start होगी, तो हम lane change कर लेंगे, और हम left की तरफ आजाएंगे, because now we are turning back towards the drive test center, अगर traffic नहीं है, तो हमें रुखने की जरुवत नहीं है, because it is not a stop sign, तो आप normally हम turn कर सकते हैं, and now we will go straight, and then examiner will ask us to park front in any of the slots, so let's say we are parking towards the left side, और जब यह front parking कर रहे हैं, तो एक चीज का जरूर धियान रखेगा, कि आप single attempt में front parking करें, कोशिश करिए कि आपको दो attempt नहीं करने पड़े, but still the second attempt is allowed, but it's like it's good कि अगर आप first attempt में करते हैं, so I hope this content is useful for you, and now I am going to make the second route of G drive test, so let's follow two routes here examiner, we will do the second route, so watch the second video also, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, please like my video, share it with your friends and family, and do subscribe to my channel, because I will continuously make good videos, it's not only about passing the exam, it's about that you should have good driving skills, and you should know all the rules about Toronto, so I keep on making such videos, so please subscribe to my channel, thank you.